नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar Tak. मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। बिहार में कोरोना के मौत के आंकड़ों पर सियासत खूब हुई। बिहार सरकार पर विपक्ष ने आरोप लगाया कि नीतीश सरकार जो है वो मौत के आंकड़ों में धांधलेबाजी कर रही है, आंकड़े बहुत ज़्यादा हैं, उसको छुपा रही है और रातों रात कैसे 4000 आंकड़ा बढ़ गया। इस पर सरकार की तरफ से सफाई ये आई कि हमने तो ट्वीट करके आंकड़ा सार्वजनिक किया, अपनी गलती को माना और जो जानकारी है वो सार्वजनिक कर दी, हम क्यों हेराफेरी करेंगे। लेकिन इन सब के बीच ये जानना बेहद अहम है कि बिहार में अगर किसी व्यक्ति की कोरोना से मौत होती है तो उस व्यक्ति के आश्रितों को 4 लाख का मुआवजा मिलता है। राजनीति अपनी जगह है, लेकिन परिवार में आपके या किसी के भी परिवार में कोरोना से अगर किसी की मौत हुई है तो मुआवजा आपका हक है, आपको उस मुआवजे को क्लेम करना चाहिए। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मुआवजा कैसे मिलेगा उसकी पूरी प्रक्रिया हम बताने वाले हैं। हम ये भी आपको बताने वाले हैं कि सर्टिफिकेट क्या कुछ चाहिए, प्रमाण पत्र क्या कुछ चाहिए। साथ ही आपको बता दें कि अगर किसी परिवार में एक व्यक्ति की कोरोना से मौत होती है तो 4 लाख का मुआवजा उसके आश्रितों को मिलता है। आश्रित में किन लोगों की गिनती होती है पहले वो जान लीजिए। आश्रित में आते हैं मृत व्यक्ति के माता पिता, बेटा बेटी, पति या पत्नी। अगर किसी व्यक्ति की मौत हुई है, किसी के पति की, पत्नी की, माता पिता की, किसी की भी मौत हुई है तो आप इस मुआवजे को क्लेम कर सकते हैं और सरकार दावा करती है कि 24 घंटे के अंदर पैसा आपके खाते में आ जाता है। तो 4 लाख का मामला है। आइए बताते हैं पूरा प्रोसीजर क्या है अप्लाई करने का, ताकि अगर आपके घर में कोई कोरोना से क्षति हुई है, कोई मौत हुई है, तो कम से कम कुछ आर्थिक सपोर्ट आपको मिल सके। कोरोना से किसी व्यक्ति की अगर परिवार में मौत हुई है तो आपदा विभाग या संबंधित सीओ को आपको आवेदन करना होगा। दोनों में से किसी भी एक जगह पर आप आवेदन कर सकते हैं और आवेदन के लिए कुछ दस्तावेज की ज़रूरत होती है, कुछ कागजात की ज़रूरत होती है। चलिए कागजात के नाम आपको बताते हैं। सबसे पहले कोरोना से मौत का प्रमाण पत्र, इसके बाद आवासीय प्रमाण पत्र और साथ ही जो आश्रित व्यक्ति है उसके पासबुक की फोटोकॉपी जमा करानी होती है। कोरोना पॉजिटिव की मौत के बाद जो सिविल सर्जन है वो जो है संबंधित अंचलाधिकारी या सीओ को मौत की रिपोर्ट भेजते हैं और इसके बाद पूरी प्रक्रिया पूरी हो जाती है। 24 घंटे के अंदर आपके खाते में पैसा आ जाता है। इसलिए सभी बिहारवासियों से मेरी गुजारिश है कि अगर आपके परिवार में किसी की कोरोना से मौत हुई है तो मुआवजे की रकम के लिए सारे प्रोसीजर को फॉलो करते हुए उसको क्लेम ज़रूर करें और पूरी उम्मीद है कि 24 घंटे के अंदर आपके खाते में पैसे का भुगतान भी बिहार सरकार कर देगी, जैसा वो दावा कर रही है। तो इसी तरीके से बिहार की खबरों के अलावा जो भी जानकारी आपके लिहाज से अहम है वो हम ऐसे ही लेकर आते रहेंगे। बिहार की खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar Tak.